हेलो गाइस, नमस्कार, welcome back once again to Dhani Explores. Guys, जैसे कि आपने जो मेरी इससे पिछली दो वीडियोस थी वो देखी, जो कि मेरी एक सीरीज चल रही है कि Poland में जॉब करते समय क्या क्या चीज़ें ध्यान रखनी चाहिए। तो पिछली दो वीडियो में मैंने आपको बताया, फर्स्ट पार्ट में बताया था कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स हमें अपनी कंपनी से लेने चाहिए जब हम जॉब छोड़ते हैं, जो कि हमारे आगे फ्यूचर में काम आए। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी तो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर देखिए, तभी आपको आगे के दो पार्ट समझ आएंगे। और उसके बाद जो पार्ट टू था उसमें यह था कि आप जो है Work Permit कैसे अप्लाई कर सकते हो। तो जब आप जॉब छोड़ते हो तो कितने टाइम के बीच में आपको Work Permit अप्लाई करना होता है, कितना टाइम Work Permit में लगता है, तो उसका भी मैं लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप वो दोनों पार्ट देखिए और तभी आप इस पार्ट को देखना, ताकि step by step step by step जो है आपको अच्छे से समझ आ जाएगा कि अगर आप Poland में काम करते हो और सडनली जो है आपको अच्छी जॉब मिलती है और आप जॉब चेंज करना चाहते हो तो उसका क्या क्या प्रोसेस है। और ये कोई आ, इंटरनेट से या ऐसा वैसा कुछ नहीं है, ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, जो जो चीज़ें मैंने की वही मैं आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ। एंड होपफुली कि जो है ये बातें आप लोगों को जो है आने वाले टाइम में हेल्पफुल होंगे। जब भी आप Poland आओगे, जब भी आप जॉब चेंज करना चाहोगे तो ये बातें जो है आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगे। सो गाइज, आज का जो टॉपिक है यानी जो पार्ट थ्री है इस वीडियो का, उसमें हम बात करेंगे TRC के बारे में। जैसे कि बहुत से लोगों की गलतफहमी होती है कि हम Poland गए और Poland जब हम आते हैं इंडिया से, हमारे पासपोर्ट में वीज़ा लगता है एक साल का। Poland आने के बाद जिस भी कंपनी का वो वीज़ा होता है, यहाँ पर आने के बाद हम लोग TRC कार्ड अप्लाई करते हैं, जो कार्ड हमें मिलता है तीन साल का। तो लोगों के दिमाग में क्या होता है कि अब हमारे को तीन साल का कार्ड मिल गया है, अब हम कहीं भी जॉब कर सकते हैं। ऐसा नहीं होता है। मैंने पहले भी ये बात बताई है और मैं फिर से इस बात को इसलिए दोहरा रहा हूँ क्योंकि कुछ लोग हैं जो पिछली वीडियोज नहीं देखते हैं और बार बार यही इसी क्वेश्चन को जो है करते रहते हैं, तो उनके लिए ये आ, उनके लिए मैं ये बात को दोहरा रहा हूँ। होपफुली कि अब उनके लिए भी ये बात क्लियर हो जाएगी कि जब आप किसी कंपनी से जॉब छोड़ते हो तो आपका वहां पर सब चीज कैंसिल हो जाता है, work Work Permit, work contract और जो आपका TRC है वो भी वहीं तक जो है उसकी वैल्यू रहती है जहां पर आप जॉब करते हो। और जब आप जॉब चेंज करते हो तो सब कुछ जो है जीरो से स्टार्ट होता है। तो पिछली वीडियोस में आपको बाकी बातें तो पता लग गई Work Permit वगैरह की, लेकिन TRC कार्ड का भी एक रूल होता है। यहाँ का इमिग्रेशन ऑफिस का जो रूल है वो ये रूल है कि जब आप जॉब छोड़ते हो उसके दो हफ्ते के अंदर आपको इन्फॉर्म करना है कि आपने जॉब छोड़ दी, वो तो मैंने पिछली वीडियो में ही बताया, लेकिन उसके अनदर दो हफ्ते के अंदर आपको जो है TRC कार्ड के लिए अप्लाई करना होता है। अब आप बोलोगे कि यार यानी कि टोटल एक महीने के अंदर हमें TRC अप्लाई करना, तो हम TRC कैसे अप्लाई कर सकते हैं एक महीने के अंदर? हमें तो नई कंपनी से तब तक आ, हो सकता है वर्क कॉन्ट्रैक्ट ना मिले या हमारा Work Permit अभी तक ना आया हो, क्योंकि Work Permit आने में भी टाइम लगता है, तो हम कैसे पहले ही जो है अप्लाई कर दें। तो इसके बारे में मैं बताऊंगा कि आप कैसे अप्लाई कर सकते हो। ध्यान से सुनिए, मैंने खुद किया है इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। लेकिन करना जो है एक महीने के अंदर ही करना होता है जॉब छोड़ने के बाद। और ये बात जो है इमिग्रेशन ऑफिस वालों ने खुद मुझे बताई है, उन्होंने अपनी वेबसाइट में भी डाल रखी है। तो करना क्या होता है कि अपने सबसे पहले एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होती है, जो TRC का जो एप्लीकेशन, TRC जो कार्ड होता है उसका जो एप्लीकेशन होता है वो डाउनलोड करना है, उसको फुलफिल करना है। उसमें नॉर्मली डिटेल होती है, उसके साथ जो आपका प्रीवियस कार्ड होता है जहां पर आप काम करते हैं, जो आपका कार्ड होता है उसकी फोटोकॉपी लगती है, उसमें दो फोटोज लगती हैं और जो आप वो फॉर्म फिलअप करते हो उसकी भी दो कॉपी करनी पड़ती है। और जो जो डॉक्यूमेंट जो है आप उसके साथ लगा रहे हो सब जो है फोटोकॉपी लगती है और पासपोर्ट की जो है हर पेज की फोटोकॉपी भी उसके साथ अटैच होती है। और फिर जो है आप एक फाइल बना के वहां पर अपना जो है TRC अप्लाई कर लेते हो। लेकिन अभी प्रॉब्लम क्या हो रहा है कि TRC के लिए डेट नहीं मिल रही है। यहाँ पर सब लोग परेशान हैं, जिनको जॉब चेंज करनी है या जो ऑलरेडी जो है कि इंडिया से आए हैं उनके पास वीज़ा है लेकिन उनको TRC के लिए डेट नहीं मिल रही है। तो तब क्या करें, क्योंकि वहाँ तो हम जा नहीं सकते हैं अभी, वहाँ तो सब बिल्कुल गेट बंद है, अंदर तो जा ही नहीं सकते हैं अगर हमारे पास अपॉइंटमेंट नहीं है। और अपॉइंटमेंट जब हम इंटरनेट में ढूंढ रहे हैं तो हमें कहीं डेट ही खाली नहीं मिल रही है। तो उस उस केस में हमें क्या करना है, हर इमिग्रेशन ऑफिस का एड्रेस होता है इंटरनेट पे। मैंने कल भी ये बात, यानी कि पिछली वीडियो में भी ये बात बताई थी। उसी एड्रेस पे आपने अपने सब डॉक्यूमेंट जो है पोस्ट करने हैं, एक अच्छी सी फाइल बना के, और आपने वहां पर पोस्ट कर देना है। मैंने भी ऐसे ही पोस्ट किया था और जब एक महीना हो गया मुझे कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला। उसके बाद जब मेरा नया Work Permit आ गया, नया वर्क कॉन्ट्रैक्ट आ गया, तब मैंने जो है इमिग्रेशन में कॉल करके ये पूछा कि भाई मैंने तो आप लोगों को, आपने कहा था कि एक महीने के अंदर TRC अप्लाई करना, वो तो मैंने कर दिया, फॉर्म फिलअप कर दे करके कर दिया, लेकिन उस समय मेरे पास वर्क कॉन्ट्रैक्ट नहीं था और अब मैं जो है वर्क कॉन्ट्रैक्ट जो है अटैच करना चाहता हूँ अपनी फाइल के साथ, तो क्या करना है मुझे। तो उन्होंने कहा कि जैसे आपने पोस्ट किया था पहले वैसे आप अपना वर्क कॉन्ट्रैक्ट भी जो है हमें पोस्ट कर दीजिए और जब भी हम आपकी फाइल देखेंगे और अगर हमें कुछ और डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे तो हम आपके लिए लेटर भेजेंगे या आपको कॉल करेंगे, मेल करेंगे, क्योंकि हमारे जो एप्लीकेशन जब हम फिलअप करते हैं उसमें हमारी हर डिटेल होती है। तो उसमें एक चीज़ बड़ा ध्यान रखना पड़ता है, जब हम TRC के लिए अप्लाई करते हैं तो जो तुम्हारा घर का एड्रेस होता है, जो हाउस कॉन्ट्रैक्ट होता है, वो ज़रूरी होना चाहिए। हाउस कॉन्ट्रैक्ट बहुत ज़रूरी है और एड्रेस वही होना चाहिए जहाँ पर आप श्योर हो कि आप आने वाले एक साल उसी हाउस में रहने वाला हो जिसका आपने एड्रेस दे रखा है। और अगर आप मूव भी हो जाते हो वहाँ से तो वहाँ पर कोई ऐसा बंदा होना चाहिए जो आपको बता सके कि भाई आपका जो है लेटर आ रखा है। तो उन्होंने यही कहा कि जो है आप अपनी जो और आपके पास डॉक्यूमेंट है, जैसे वर्क कॉन्ट्रैक्ट है, Work Permit है, आप मुझे भेज, यहाँ पर भेज दीजिए आप पोस्ट करके, जैसे आपने पहले एप्लीकेशन भेजी थी। और जब भी हम आपकी फाइल को चेक करेंगे उसके बाद अगर हमें आप अगर हमें आपके कुछ डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे या आपको फिंगरप्रिंट के लिए बुलाना होगा तो हम जो है आपको जो है स्पेशली कॉल करेंगे और या फिर मैसेज करेंगे, मेल करेंगे या फिर आपको एक लेटर भेजेंगे। मोस्टली होता है लेटर ही भेजते हैं, मोस्टली क्या होता है यहाँ पर लेटर ही भेजते हैं और वो लेटर जब आपको मिलता है उसके बाद उसमें कुछ टाइम होता है कि इतने टाइम के अंदर आपको वहाँ पर वो पेपर देना होता है या फिंगरप्रिंट के लिए जाना होता है। सो गाइस इस प्रकार से जो है आपको जॉब छोड़ने के बाद जो है TRC अप्लाई करनी होती है। और अगर इसके बाद भी आपके समझ में नहीं आ रहा है तो मैंने पहले भी जो है TRC के बारे में बहुत सी वीडियोस बना रखी हैं, लेकिन ये जो TRC की वीडियो है इसमें सिर्फ मैं ये बताना चाहता था कि जब हम जॉब छोड़ते हैं और उसके बाद जब हमें TRC अप्लाई करनी होती है तो उसके लिए क्या प्रोसेस होता है। सो पिछली वीडियो देखिए, उसके बाद इसको देखिए और मैं पिछली दोनों पार्ट का जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए कि स्टेप बाय स्टेप आपको जो है जॉब चेंज कैसे करनी है। और इस प्रकार से आपको फिर TRC मिल जाएगी और फिर आप जिस कंपनी से आपका वर्क कॉन्ट्रैक्ट है आप वहां पर जो है आराम से काम कर सकते हो। सो गाइज यही था इस वीडियो में और जल्दी ही मिलेंगे किसी नई वीडियो में। अब जो है क्वारंटाइन भी खत्म होने वाला है, बाहर जाएंगे, शॉपिंग मॉल खुल गए हैं, कुछ बाहर की वीडियो बनाएंगे, स्नोफॉल भी हो रहा है। सो जल्दी मिलेंगे किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।